पूलिस अधिक्षक गंगाराम पुनिया द्वारा नमस्ते चोंक पहुचकर जायजा लिया गया एवं समबन्दित विभाग के अधिकार्यों को दिशा निर्देश भी दिये गई आपको बता दे कि सीम के आगमन से पहले डीसी एसपी वर नगर निगम अधिकारियों ने मंगल सीन ओडिटोरियम पहुचकर यहां का जायजा लिया यहां आपको यह भी बता दे कि मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर सुभे 11 बजे करनाल आएंगे मुख्य मंतरी मनोहर लाल मंगल से इन ओडिटोरियम में 109 अग्रेसिव किसानों से क्रिशी बिलो पर सीधी बात करेंगे यहां यह भी माना जा रहा है कि सीएम कुछ किसानों को सम्वानित भी कर सकते हैं यहां पर हर्याना भर्ल से अग्रेसिव किसानों को बुलाया गया है बताते चले कि जीला परशास ने सीएम के कल यानी रविवार को करनाल में आवगमन को लेकर मंगल से इन ओडिटोरियम पहुँचकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया हर्याना के मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर रविवार को करनाल में विभिन विकास कारिये तथा योजनाओं का उदगाटन करेंगे जानवीर करन के नाम से करनाल के एंट्रेस पर यह भववा गेट बना गया है जिसका निक्सरन करने के लिए जिलाव पायुक्ति यहां पहुँचे हैं कल cm साब की विजट है इसका करन दुवार का उदगाटन है सीम साब करेंगे तो उसी के बारे में विशना यह देखने के लिए जैसे के डी साब ने आपको पताया है नमस्ते चौंकर करन दुवार का उदगाटन है माने cm साब यहां पर आएंगे और कल शाम शे बजे का प्रोग्राम है और उसकी व्यस्ता है आज हम त्यार कर रहे हैं जो बैनेजमेंट है उसके प्रॉपर हो जाए उसके लिए प्रशाशनाद त्यारी कर रहे हैं तोड़ी सवाई वस्ता है थोड़ी हमारी कमजोर है उसको हम इंप्रूव कर रहे हैं और अभी हम इसको लगा के अपने सवाई करमचारी इसको सारी इसको बहुत बढ़ी है नमस्ते चौंग हम तो बच्पन से देखते आ रहे हैं यहीं का मैं रहने वाला पानीपत के पास ही मेरा गाहू है जब भी आते तो बस में बैठे आते तो कहते तो नमस्ते चौंग पहुंच गया है आज नमस्ते चौंग दोबारासे स्थाफिता पंद्रह लाग रुपए नगर निकान इसे के पर खर्च किया और बहुत बड़ी बात है कि करुनाल की प्वारासे स्थापित हुई ए करनाल की पेशान है तो यहां पर हम बैठने की वस्ता कर रहे हैं और मनें सीम साथ भी यहां पर अपना संदेश देंगे तो सभी यहां पर मंत्रित है सभी करनाल वस्ति यहां पर पहुंचे हैं तो आप देख रहे थे मुख्य मंत्री के दोरे को लेकर करनाल के नमस्ते चोंक पर भववा त्यारियां की जा रही हैं समंदित विभाग के दिकारी यहां पर पहुंचे हैं मुख्य मंतरी करनाल की पहचान नमस्ते चोंग का उद्गाटन करने के लिए यहां पहुचेंगे हम आपको बता दे कि करनाल की पहचान नमस्ते चोंग से पुरानी है जो लूप्त होती जा रही थी परंतु अब दोबारा से यहां पर भववा प्रतिमा स्थापित की गई है नमस्ते चोंग जो करनाल की एक पहचान थी उसको लेकर दोबारा से नगर निगम दोबारा यहां पर नमस्ते चोंग स्थापित किया गया है यह परतिम्मा जिटी रोड से दूर तक दिखाई देगी और जो करनाल की आन, बान, सान को दर्शाएगी मैं सन्नी चोदरी समाचाराख स्पैस के लिए करनाल नमस्ते चो झाल बान, बान, सान को दो चांचार के लिए एगाउब झाल